क्या है अरमान की सच्चाई जिससे है Ruhi अनजान? वेल, टीवी दुनिया के मोस्ट पॉपुलर serial Yeh Rishta Kya Kehlata Hai का आने वाला ट्रैक बेहद धमाकेदार और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जहां आपको एक तरफ देखने को मिलेगा कि कैसे अरमान अपनी सच्चाई Ruhi से छुपाता है, क्योंकि वो बताने की कोशिश करता है, तब तक Ruhi के नाना का यानी कि मनीष का कॉल आ जाता है, जिसकी वजह से वो चली जाती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप सभी को देखने को मिलेगा कि कैसे Abhira के साथ Yuvraj शादी करने का प्लान बनाता है और फिर कुछ इस अंदाज में Abhira को प्रपोज करता है, जिसे देखने के बाद Abhira बेहद हैरान और परेशान रह जाती है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या अरमान सच में अपनी सच्चाई Ruhi से बता के रहेगा? साथ ही सवाल ये भी उठता है कि क्या Yuvraj और Abhira की शादी होने देगी Akshara? वेल, तो चलिए देखते हैं इस serial के लेटेस्ट ट्रैक में और क्या कुछ होने वाला है। हालांकि हम सभी ने पिछले एपिसोड में देखा था कि किस तरीके से मनीष का बर्थडे जिस दिन रहता है उसी दिन अरमान की दादी का भी बर्थडे रहता है और वो दोनों एक साथ बैठ के बातें करते हैं और तब तक वहाँ Abhira आ जाती है और Abhira का चुलबुला अंदाज देख के मनीष बेहद इम्प्रेस हो जाता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं Abhira से अटैच हो जाता है और उसमें Akshara की उसकी झलक झलकती है, जिसकी वजह से मनीष और Abhira के बीच काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है। और ये देख के Akshara बेहद परेशान होती है, क्योंकि उसे इस बात का डर सताता है कि कहीं मनीष को पता ना चल जाए कि Abhira कौन है और वो किसके बेटी है। लेकिन Akshara इस बात से बेहद अनजान है कि बहुत जल्द मनीष के सामने Akshara और Abhira की सच्चाई आने वाली है और फिर दूध का दूध और पानी का पानी होने वाला है। वेल, इस serial का लेटेस्ट प्रोमो सामने आ चुका है और प्रोमो में दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से अरमान Ruhi से अपनी सच्चाई बताने ही वाला रहता है कि वो पदौर फैमिली का अडॉप्ट किया हुआ बच्चा रहता है, लेकिन वो बताने की कोशिश करता है, तब तक वहाँ मनीष का कॉल आ जाता है, जिसके वजह से Abhira वहाँ से चली जाती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप सभी को देखने को मिलेगा कि कैसे Yuvraj Abhira से शादी करने के लिए ढोल नगाड़े लेके आता है, बड़ा सा कार्ड लेके आता है, प्रपोज करने की उसे कोशिश करता है और कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली रूप में वो प्रपोज भी कर देता है। और फिर वो Abhira से कहता है कि तुम्हारे होने वाले शौहर यानी कि तुम्हारे होने वाले हस्बैंड ने तुम्हें इतने सरप्राइज गिफ्ट दिए हैं, क्या तुम एक मुझे किस नहीं दे सकती? जिसके बाद Abhira को गुस्सा आता है और फिर वो Yuvraj को थप्पड़ लगा देती है। लेकिन अब ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि क्या सच में Yuvraj Abhira से शादी करके ही रहेगा और इसमें Akshara की रजामंदी रहेगी या नहीं रहेगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। वेल, इस वीडियो पे आप सभी का क्या राय है हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे अपने फेवरेट से एक अपडेट जानने के लिए देखते रहे filmibeat और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ भी हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो करें।